कि बुड़ाफ्टन दोस्तों मेरे नाम राशीद अलिए मेरे स्मार्टेक चैनल पर आपका स्वागत है और आज मैं बताऊंगा कि फ्यूल मीटर होता है वो कैसे चलता है उसको चलाने वाले क्या चीज़ होती वह आपको बताऊंगा यह जो आप देख रहे हैं इसको बोलते ह है फ्यूल टैंक लेवल सेंसर भी इसको बोलते हैं अब इसको पताते हैं कि खराब है यह सही यह कुछ करने का सही तरीका बताते हैं यह मैंना आपको जोड़ रखाए दोस के अंदर पीने होती है मल्टिमेंटर को कनेक्ट करके और 200 ohms पर 200 ohms पर मल्टिमेंटर को सिलक्ट क है आप देखिए कि कितना 6.9 रेजिस्टेंस आरा जबकि वो एंपेटी पोजिशन पर इसका फ्लोट अब जीरे जीरे इस फ्लोट को अब देखना आप इसको अब जीरे-जीरे में इसको इस लेवर को बढ़ाता हूं तो देखिए रेस्टेंस भी बढ़ती रहेगे अब से 9.9 है रेजिस्टेंस अब देखिए है ठीके 9.6 हो गया अब देखिए हंड्रेट है ट्वैल हो गया और 134 हो गया और यह फूल कर दिया इसका तो 173 इसका रेजिस्टेंस फेलियों होगा 173 इसका रेजिस्टेंस वेलियों और यह था उसको प्रोसेस चेक करने का अगर रेजिस्टेंस वेलियों जहां पर नहीं बताता है तो समझ लीजिए खराब हो गया है तो यह मैंना आपको इसका फ्यूल मैट्रिंग यूनिट फ्यूल लेवल सेंसर के बारें बताया कि इसक चीज़ पता करने लिए सबसे पहले हम मैंट्रिंग उनिट चेक करके मैंने आपको बताया है और इसका चेक करने का प्रोसेज में आपको बता दिया है मैं आशा करता हूं कि आपको मेरे वीडियों बहुत पसंद आगी प्लीज लाइक करना ना भूलिए सब्क्राइब करना ना भूलिए थैंक्यों वेरी मिच वाचिंग फॉर दिस वीडियो